यूक्रेन से युद्ध के दौरान रूस ने अपने सैन्य हथियारों को अपग्रेड करना जारी रखा है और उसी का नतीजा है कि रूस के पास एक से बढ़कर एक आधुनिक हथियार मौजूद हैं और बड़े पैमाने पर मौजूद हैं। इसके अलावा रूस लगातार नई टेक्नोलॉजी विकसित करने में लगा हुआ है। दरअसल युद्ध भले ही रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा है, लेकिन यूक्रेन के पीछे अमेरिका का हाथ है और रूस की जितनी भी सैन्य तैयारियां हैं वो अमेरिकी मुकाबले के हिसाब से ही हैं। हालांकि रूस का दुश्मन यूक्रेन लंबे समय तक हथियारों की कमी से जूझ रहा था, लेकिन कुछ समय पहले उसे अमेरिकी मदद मिल गई है। इसके बाद अब यूक्रेन ने भी धीरे धीरे रूस को जवाब देना शुरू कर दिया है। ऐसे में रूस उन हमलों से बचने के लिए एक कदम और बढ़ते हुए नई तकनीक विकसित कर रहा है। जानकारी के मुताबिक रूस रात में किए जाने वाले ड्रोन हमलों से बचने और उन्हें रोकने के लिए काला सागर बेड़े के लिए थर्मल इमेजर विकसित कर रहा है। लेबोरेटरी या प्रयोगशाला PPSH के CEO Denis ओस्लोमेंको ने गुरुवार को बताया कि रूसी विशेषज्ञ काला सागर बेड़े के लिए एक थर्मल इमेजिंग सिस्टम विकसित कर रहे हैं, जो रात भर दुश्मन के नौसैनिक ड्रोन हमलों को प्रभावी ढंग से विफल कर देगा। दरअसल बंदूकधारी सैनिकों पर अधिकतर समुद्री ड्रोन द्वारा रात में हमले किए जाते हैं। ऐसे में थर्मल इमेजिंग इन हमलों को रोकने में प्रभावी साबित होगा। ओस्लोमेंको के मुताबिक थर्मल इमेजिंग साइट और साइट सिस्टम को अपग्रेडेड कलाश्निकोव मिशन गन यानी PKM और कोल्ड मिशन गन के साथ ही अन्य छोटे हथियारों के साथ इस्तेमाल किया जा रहा है। खासतौर से ऐसे सैनिकों के हथियारों में इनका इस्तेमाल किया जा रहा है जो वर्तमान में नौसेना ड्रोन के खिलाफ काम कर रहे हैं। यह उपकरण 1 किलोमीटर से अधिक दूरी पर लक्ष्य का पता लगाने में मदद करता है। इसे बनाने वाली कंपनी लेबोरेटरी PPSH एक रूसी कंपनी है जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी सर्विसेज और प्रोडक्ट्स प्रदान करती है, जिसमें टेलीफोन लाइन की सुरक्षा के साथ ही वायरलेस कम्युनिकेशन ब्लॉकर्स और ड्रोन सप्रेसर्स जैसे LPD 801, LPD 802, anti drone बंदूकें और टाइटन इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम शामिल है। इस बीच यूक्रेन ने रिमोट यानी दूर से बैठकर कंट्रोल की जाने वाली कुल 15 नाव काला सागर की तलहटी में भेजी है। हालांकि रूसी रक्षा मंत्रालय ने गुरुवार के बयान के मुताबिक रूस के काला सागर बेड़े के हेलीकॉप्टरों ने यूक्रेन द्वारा भेजी गई इन नावों को डुबो दिया है। इसके अलावा दिन में मानव रहित समुद्री जहाजों UAV से कम से कम 3 समूहों को प्रायद्वीप के करीब आते देखा गया। रूसी सेना ने कहा कि खतरे से निपटने के लिए नौसेना के लड़ाकू हेलीकॉप्टर भेजे गए और 15 समुद्री ड्रोनों को डुबो दिया गया। रूस को एक और हमले के प्लान के बारे में पता चला और पता चलते ही उसने क्रीमिया की तरफ आते हुए 3 USB को अपने काला सागर बेड़े के हेलीकॉप्टरों द्वारा नष्ट कर दिया।
हालांकि अब जो खबरें आ रही हैं उससे साफ पता चल रहा है कि लंबे समय से शांत बैठे यूक्रेन ने भी रूस के खिलाफ अपनी गतिविधियां बढ़ा दी हैं। लेकिन ये बात भी सच है कि यूक्रेन अब काफी पिछड़ चुका है और उसे रूस का मुकाबला करने के लिए लंबा समय लगेगा। ऐसे में एक वाजिब सवाल ये भी उठता है कि यूक्रेन अपने सहयोगियों से मिलने वाले सैन्य हथियारों के भरोसे कब तक रूस का मुकाबला कर पाएगा, क्योंकि युद्ध लड़ते लड़ते यूक्रेन के हथियार खत्म होंगे और फिर पहले की तरह वो बिना हथियारों के युद्ध लड़ने की हालत में पहुंच जाएगा।